बच्चों के लिए रोज़गार।
तो दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं और तमाम बातें उनकी तरफ से कही जा रही हैं, सुनिए जरा।
रखा अपने लिए कि 20 लाख बच्चों को हम रोज़गार उनके लिए उत्पन्न करेंगे और इसी के लिए रोज़गार उत्पन्न करने के लिए मैं और मेरी पूरी सरकार रात दिन मेहनत कर रहे हैं, कई नए आइडियाज़ लेके आ रहे हैं जिससे बच्चों के लिए रोज़गार उत्पन्न किए जा सकें। आ, उसी क्रम में आज मैं एक घोषणा करने जा रहा हूँ। Delhi food capital of India माना जाता है। दिल्ली के लोगों को खाने का और खिलाने का बहुत शौक़ है और दिल्ली में हर किस्म का खाना मिलता है। साउथ इंडियन, मराठी, बंगाली, गुजराती, कोई भी पूरे देश का कोई भी किसी भी तरह का खाना हो आपको दिल्ली में मिलेगा। दुनिया भर का खाना दिल्ली में मिलता है, चाहे इटालियन हो, चाहे चाइनीज़ हो, चाहे कोई भी एशियन कोई हो, चाहे कहीं का भी कोई भी खाना हो, दिल्ली में आपको ज़रूर मिलेगा। तो दिल्ली को एक फूड कैपिटल ऑफ इंडिया वैसे तो कहा जाता है, लेकिन इसको अच्छे तरीके से इसको आगे इस कॉन्सेप्ट को हम ले जाने का हमने प्लान बनाया है। दिल्ली के जितने फूड हब्स हैं उन फूड हब्स को डेवलप किया जाएगा। कोई ऐसा है जहाँ पे तिब्बतन खाना अच्छा मिलता है, कहीं ऐसा है जहाँ चाइनीज़ खाना अच्छा मिलता है, कहीं ऐसा है जहाँ पंजाबी खाना अच्छा मिलता है, कहीं ऐसा है जहाँ, और कई सारे ऐसे हैं जहाँ पे हर तरह का खाना मिलता है। फूड हब्स हैं दिल्ली के अंदर। इन फूड हब्स को डेवलप करने का हमारा प्लान है। इन फूड हब्स के अंदर एक तो फिज़िकल इंफ्रास्ट्रक्चर ठीक करेंगे, वहाँ का सड़कें, बिजली, पानी, सफाई, वो सारी चीज़ें ठीक करेंगे। दूसरा, उस फूड हब के अंदर फूड सेफ्टी का हम पूरा इंतज़ाम करेंगे ताकि जो फूड सेफ्टी और हाइजीन की जो गाइडलाइंस हैं उनको सभी लोग फॉलो करें, इसका सख्ती के साथ इम्प्लीमेंटेशन किया जाएगा। और तीसरा, उस फूड हब की फिर ब्रांडिंग की जाएगी, पूरे देश और पूरी दुनिया के अंदर उस फूड हब की ब्रांडिंग की जाएगी ताकि देश दुनिया से लोग उस फूड हब में आ सकें। हमें उम्मीद है कि इससे बहुत सारे रोज़गार उत्पन्न होंगे। शुरू में पायलट बेसिस पे हम दो फूड हब्स को तैयार करने जा रहे हैं फेज़ वन में। हमने इसके ऊपर बहुत रिसर्च की, बहुत सारी विजिट्स हुई, पूरे दिल्ली के अंदर जगह जगह विजिट्स हुई, रिसर्च हुई, कहाँ कितने लोग आते हैं, कितनी दुकानें हैं, किस कौन सा खाना कहाँ पे पसंद है। डिप्टी सीएम मनीष सिसोदिया जी ने काफ़ी मीटिंग्स की एसोसिएशंस के साथ, और उस सब के बाद ये दो फूड हब्स पहले फेज़ के लिए आइडेंटिफाई किए गए हैं, मजनू का टीला मजनू का टीला स्टूडेंट्स के लिए, खासकर डीयू के बच्चों के लिए बहुत ज़्यादा फेमस स्पॉट है और पूरे एशियन क्विजीन के लिए फेमस है। और दूसरा है चांदनी चौक। चांदनी चौक में आसपास काफ़ी ऐसा है जो कि फूड हब वहाँ पे बनाया जाएगा। चाइनी जाम चांदनी चौक का खाना भी बहुत फेमस है। सो, इसमें अब हम एक डिज़ाइन कंपटीशन करवाएंगे जिसमें देश की चुन सबसे मशहूर आर्किटेक्चर फर्म्स को इनवाइट किया जाएगा कि आप अपना डिज़ाइन दीजिए कि इन दो इन दोनों मार्केट्स को कैसे डेवलप किया जाए। तो छः हफ्ते के अंदर हम इनसे डिज़ाइन कंपटीशन कराएंगे और बारह हफ्ते में हम उम्मीद करते हैं कि लगभग आर्किटेक्चर का डिज़ाइन फाइनल करके आर्किटेक्चर फर्म को कॉन्ट्रैक्ट दे दिया जाएगा और उसके बाद इन दोनों फूड हब्स को डेवलप करने का काम शुरू होगा। इन दोनों के एक्सपीरियंसेस के बेसिस पे फिर पूरे दिल्ली में एक साथ अगले फेज़ में जितने भी फूड हब्स हैं उनको आइडेंटिफाई करके और उनको डेवलप करने का काम शुरू होगा। मुझे उम्मीद है कि इससे एक तो दिल्ली को हम अलग लेवल पे ले जा सकेंगे और दूसरा रोज़गार के क्षेत्र में बच्चों को बहुत रोज़गार, इससे बहुत सारे रोज़गार उत्पन्न होने की हमें उम्मीद है। नमस्कार।
मंत्री अरविंद केजरीवाल को आप सुन रहे थे। इससे पहले बाजारों को हब बनाने की कोशिश और उनका सौंदर्यीकरण और डेवलपमेंट करने की कोशिश आपका ऐलान पहले ही मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल कर चुके हैं, लेकिन अब फूड हब को लेकर उनकी तरफ से बड़ी घोषणा की गई है, ये बात कही गई है। दरअसल अब पहले फेज में मजनू का टीला और चांदनी चौक को चिन्हित किया गया है। पहले फेज में दिल्ली में इन दो जगहों पर फूड हब बनाया जाएगा और जैसे कि मुख्यमंत्री को आपने सुना, वो ये कह रहे हैं कि इन फूड हब से ना केवल जो लोग खाने के शौकीन हैं उनको ना केवल बेहतर फूड मिलेगा बल्कि रोजगार भी लोगों को मिलेगा और साथ ही साथ जो पढ़ने वाले बच्चे हैं उनको भी काफ़ी सहूलियत इससे हो जाएगी। ज़्यादा रोजगार डेवलप करने की कोशिश, इसीलिए ये फैसला किया गया है कि दिल्ली को फूड कैपिटल बनाने पर काम किया जा रहा है। पहले फेज में दो फूड हब बनाएंगे और जैसे कि बताया कि मजनू का टीला और चांदनी चौक को चिन्हित किया गया है फूड हब के लिए पहले फेज में। तो दिल्ली के फूड हब की ब्रांडिंग करेंगे, पांच साल में 20 लाख रोजगार देंगे और साथ ही साथ नए रोजगार के लिए कई नई योजनाएं बना रहे हैं, ये मुख्यमंत्री ने कहा है। कोशिश ये है कि दिल्ली के फूड हब को विकसित करना।